हेलो फ्रेंट्स, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल पे जहां आम देते हैं पुराने सिक्के और नोट्स के बारे में सच्ची जानकारी दोस्तो आज हम आपको अपको अपने वीडियो में 5 रुपीज के एक कॉम्रिटिफ कॉइन के बारे में बताएंगे बताएंगे उसकी वैलु क्या होती है और कौन सी कंडिशन वो ज्यादा वैलु पे सेल होता है दोस्तो चलिए शुरू करते हैं अपना वीडियो दोस्तो वो स्क्रीन पे एक कॉइन दिखाए दरोगा दोस्तो ये कॉइन 5 रुपीज का एक कॉम्रिटिफ कॉइन है इस कॉइन का जो थीम था 60 years of Indian government mint कॉलकता था दोस्तो इस कॉइन की बात करें हम लोग तो इसका जो metal होता है nickel brass होता है इसका जो weight होता है 6 grams तक होता है size जो होता यानि कॉइन का जो diameter होता है 23 mm तक होता है और save circular होता है जोस्तो इस कॉइन को तीनो मिंट चारो मिंट ने issue किया था Bombay mint कॉलकता हैदरावाद और नॉड़ा में तो इस तो बात यह कि हमें कुछ subscribers ने हमें ये इस कॉइन के मेंजे sent किया है और कहा है कि सर ये coin हमाँ पास है इसकी value क्या होगी और इसको में sell करना है उसको बता दिया जै अभी भी ये coin जो है market में अभी भी available है बहुत जादा quantity में ये 5 रुपीज का comparative coin common coin है हो सकता है कि आप सभी को कम देखने को मिलता हो तो आप लोग को लगता होगी कि ये coin थोड़ा rare है लेकिन इस coin की जो value है normal है phase value पर जाता है लेकिन अगर आप एक collector है किसी collector को कि जरूरत है तो वह हो सकता है पांच रुपए के बदले साथ से दस रुपए पर पीज दे दे लेकिन वो भी UNC condition में देगा क्योंकि बहुत सारे ऐसे collector है जो सिर्फ competitive coins का collection करते हैं सारे competitive coins 1 रुपीज का 2 रुपीज सारे competitive coins का collection करते हैं तो 5 रुपीज के competitive coin ये वाला collection में होना भी जरूरी है तो इसलिए हो सकता है इस coin का वो लोग UNC condition में साथ से 10 रुपए पर पीज तक दे दे दें बाकी से जादा इसकी कोई value नहीं होती है आपको हर वीड रेर वो एक specific theme पर बनाया गया coin हो सकता कि आपने नहीं देखा हो लेकिन वह coin common होता है और coin की value होती हाई होने में बहुत सारी चीज़े depend कर दिये specification क्या होती है कौन से mint से कौन से year से है कौन में कोई error है या नहीं बहुत सारी ऐसे चीज़े होती है जो कि depend करती है coin की value के जो coin कितने में sell होगा इसलिए दोस्तों कि आप ऐसे videos बहुत सारी है ऐसे videos मैंने बहुत सारी YouTube में ऐसी videos देखे जिसमें यह coin दिखाया गया है और इसकी value बहुत ज़्यादा बताई गई है और लोग वही देख कि हमसे बोलते हैं सर उस वाले video में तो इतना बताई गया उनक आप उसके लिए में contact कर सकते हैं हम try करेंगे कि आपको यह coin है UNC condition में कहीं से मिल जाए लेकिन दोस्तों आपको एक बात होता दीजाए कि अगर आप हमसे एक coin खरीदें के तो हमसे हो सकता है थोड़ा महेंगा पड़े क्योंकि shipping करना फिर उसके याद से shipping charges अलग से यह सारे चीजे इसलिए इसमें फोड़ा हो सकता है महेंगा पड़े कम सकते हैं आपको 10 points हमसे लेने ही पड़ेंगे अगर आपको कोई books या notes या coins की books है क्योंकि हमाँ पास बहुत सारे लोगों ने contact किया थे कि उनको coins की books चाहिए तो बता दे जोस्तों अगर आपको coins की books च कर सकते हैं अब बात करते हैं अगर आप हमारे चैनल पे नए हमाई वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो हमाई वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए अगर लाइक करने से मोटिवेशन मिलती है और शेयर करिए अपने family के साथ friends के साथ और comment करके बताएगा कि आपके प